प्रणाम। इससे पहले कि मैं राहु के ट्रांजिट पे बात करूं, आपसे वादा किया था, राहु देव हट गए, तीस तारीख को राशि चेंज कर गए, मीन में चले गए और केतु कन्या में चले गए। थोड़ा सा दो चार दिन लेट मैं बना पा रहा हूँ वीडियो, व्यस्तता का आपको पता ही है। मंदिर पूर्ण होने पर है तो कितने काम चल रहे हैं, प्राण प्रतिष्ठाएं होनी है, सब कुछ होना है। दो तीन छोटे छोटे प्रश्नों के उत्तर मैं पहले दे दूं, फिर मैं राहु जी के बदलाव पर आता हूं। पहला प्रश्न आप लोगों का है कि जो लोग दीप हवन करेंगे वो पूर्ण आहुति कैसे देंगे नारियल की, राइट? तो वो मैं आपको बता देता हूँ कि जो ना, नारियल है वो केवल हवन में, अग्नि में जाएगा, दीप वाले में पूर्ण आहुति नारियल की नहीं होगी। उसमें सिंपल जैसे आप एक एक डाल रहे हैं आहुति के बाद लास्ट में एक बड़ा चम्मच डाल के लक्ष्मी जी का नाम लेके आप पूर्ण आहुति कर दें। दीपक में नारियल डालने की ज़रूरत नहीं है, राइट। दूसरा प्रश्न आया कि गुरुजी हमारे पास वो धुनी जलाने के लिए गोबर और गैस और ये सब नहीं है, आप ऐसी धुनी बना दीजिए जिसमें सीधा आग लग जाए और सारी नज़र अला बला हम हटा लें। कभी सोचूंगा इसके बारे में जब फ्री होऊंगा। तीसरा, देखिए अभी जितनी मैंने बनाई थी सामग्री और धुनी वो ख़त्म हो चुकी है, तो मेरी दरखास्त है कि आज से आप लोग कोई ऑर्डर नहीं देंगे, राइट, या उसके लिए स्टाफ को परेशान नहीं करेंगे। देखिए स्टाफ इतना परेशान हो गया है कि मैं रहता हूँ गांव में, मेरे पास कोई मेट्रोस तो है नहीं कि मेट्रो में रह रहा हूँ कि जितने चाहे बंदे आपने वो कर लीजिए। तो आप लोगों ने इतने फ़ोन कर दिए कि एक बेचारी बच्ची तो वो कोमा में चली गई है <laughs> वो रात को भी बड़बड़ाती है, हाँ जी आपका कुरियर पहुंच गया, हाँ जी नहीं पहुंच जाएगा। तो सामग्री और धुनी ख़त्म हो चुकी है, राइट। तो अब और ऑर्डर ना दें। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब बस तैयारी करें कि आप जमकर ये दस ग्यारह बारह तेरह चौदह अपना अनुष्ठान कर सकें। उसके बीच में कोई प्रश्न होगा लिख के दीजिए, मैं शॉर्ट बना दूंगा तो समस्या आपकी हल हो जाएगी, राइट। अब बात करते हैं राहु जी की। देखिए एक सबसे बड़ा कंफ्यूजन है, मैं जो बताने जा रहा हूँ वो चंद्र राशि से गोचर बताने जा रहा हूँ। आजकल एक नया फैशन चल गया है कि ये हम लग्न से बता रहे हैं, लग्न से बता रहे हैं, सारे ज्योतिषी वैसा ही कर रहे हैं, लेकिन मेरी प्रेडिक्शन हमेशा चंद्र पे रही है। मेरे गुरु, उनके गुरु, पुराने शास्त्र सब ने चंद्रमा के हिसाब से बोला है, ना कि लग्न के हिसाब से। अब ये जो ज्योतिषी आपको राशिफल बताते हैं, इनसे पूछिए क्या वो लग्न के हिसाब से बताते हैं? साढ़े साती जो है वो लग्न के हिसाब से बताते हैं। जो राशिफल जब बता रहे हैं तो आप बता रहे हैं चंद्र के हिसाब से, और जब बात आई कि उसकी राहु जी के बदलने की या वो, तो आप लग्न के हिसाब से। खैर अपनी अपनी प्रैक्टिस है, मैं किसी को गलत नहीं कह रहा, मैं आपको आपकी चंद्र राशि के हिसाब से बता रहा हूँ, ठीक है। कभी इस पर भी प्रकाश डालूंगा कि गोचर चंद्र से क्यों देखना चाहिए।
याद रखिए चंद्र इतना इंपॉर्टेंट है। एक तो मैं साइंटिफिक आदमी हूँ और मैं जानता हूँ कि आदमी की 90% समस्या उसकी मन की है, मन की, मन का कारक है चंद्रमा। साइकोलॉजी कहती है कि man is ruled by emotions not by logic. Logic से चलते तो दुनिया बहुत अलग होती, इमोशंस हमारे हमें वो करते हैं रूल। और जितनी भी दशा, जैसे हम आपको बोलते हैं ना कि भाई जब आप लोग मेरे से अपॉइंटमेंट लेते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि आप पे शनि की महादशा चल रही है, ये कैसे चल रही है, राइट, कि चंद्रमा जिस राशि नक्षत्र में था वहाँ से आपकी दशाएं शुरू होती हैं, वहाँ भी दशा भी चंद्र के अकॉर्डिंगली होती है। तो इसलिए चंद्रमा बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके मन का कारक है। तो आपको मैं जो बताने जा रहा हूँ, मुझे किसी की प्रैक्टिस का पता नहीं, मेरी प्रैक्टिस में बिल्कुल सटीक बैठता है चंद्र से गोचर, राइट। ऐसा ही पुराने सारे शास्त्रों में भी था, ठीक है। बहुत रेयर केस होते हैं 15% जिनमें लग्न से मैं देखता हूँ, वो भी वो उसकी कुछ टेक्निकल पॉइंट्स है, वरना आप अपनी राशि के हिसाब से मुझे सुनिएगा, ठीक है। अब शुरू करते हैं मेष राशि वालों के लिए, ठीक है। देखिए ना तो मेरी वीडियो कट होती है और ना ही मैं लिखा पढ़ा बोलता हूँ, तो एक आध राशि मिस हो जाएगी तो I am sorry, बाद में बता दूंगा। अब लगातार मैं बोल रहा हूँ, इसको सुनिए। मेष राशि, राहु इनके 12वें घर में गए हैं। बड़ा सीधा सा बात है, 12वां घर है विदेश यात्रा का, एक्सपेंसेस का और आपके बेडरूम रिलेशनशिप्स का। राहु कोई बाउंड्री नहीं मानते, ओवर खर्चा होगा, ठीक है, विदेश यात्राओं पे खर्चा हो सकता है, फालतू के खर्चे बहुत रोकिएगा और वाइफ से संबंध अपने ठीक रखिएगा, नहीं तो राहु बाउंड्री नहीं मानता, किसी भी नाजायज़ संबंध में फंसेंगे, उससे बदनामी होगी, राइट। सो थोड़ा सा इन तीन चीज़ों का मेजरली ध्यान रखना है। दूसरी राशि वृष राशि, बहुत अच्छा है आपके लिए चेंज, इनकम के खाने में आया है, इनकम में बढ़ोतरी देगा ही देगा, कोई उपाय की ज़रूरत नहीं, मस्त रहिए, ठीक है, कोई डरने की ज़रूरत नहीं। तीसरी है मिथुन राशि, ठीक है, आपके टेंथ हाउस में आए हैं, 10वें घर में, नई कारोबार की अपॉर्चुनिटीज़, नए लिंक्स, काम को बढ़ाने की क्षमता, यूनिक आइडियाज़ अबाउट वर्क ये देंगे। लेकिन राहु थोड़े जल्दबाजी करते हैं, जो भी करिएगा ज़रूर करिएगा, लेकिन थोड़ा सा सलाह मशवरे के साथ, थोड़ा सा आराम से, एकदम सडन या जंप लेके मत करिएगा, ठीक है। तीसरी आती है आपकी चौथी कर्क राशि। कर्क राशि के ये नौवें भाव में गए हैं, धर्म का भाग्य है, भाव है। आप थोड़ा सा अपनी लाइफ में धर्म को बढ़ाइए, मतलब लाइक पूजा पाठ, धार्मिक स्थानों की यात्रा, ये सब, इससे आपका भाग्य बढ़ेगा, राइट। वो भाग्य का स्थान भी है, धर्म का स्थान भी है, तो वहाँ पर अच्छा रहेगा। अब है सिंह राशि।
आठवें घर में गए हैं, हेल्थ का थोड़ा सा ध्यान रखिए, ठीक है। अध्यात्म का भी गूढ़ घर है तो अध्यात्म में थोड़ा सा जाइए। हेल्थ का आपको विशेष ध्यान रखना है। लापरवाही, कल से दौड़ूंगा, परसों से जाऊंगा, ये करूंगा वो करूंगा, नहीं। और थोड़ा सा मेंटल स्ट्रेस का, इमोशनल स्ट्रेस का ध्यान रखिएगा, राइट। अब है कन्या राशि। कन्या राशि के विवाह के स्थान में गए हैं, पार्टनरशिप के स्थान में गए हैं, तो विवाह में थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको वाइफ से लड़ाई झगड़े का और आपको कन्या का। एक चीज़ मैं और भूल गया, सिंह राशि की आठवां घर ससुराल पक्ष का भी होता है, तो ससुराल से सिंह राशि वालों को कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, फालतू की बातचीत से बचना है, क्योंकि राहु वाणी का बहुत ज़्यादा वो हो जाता है कड़वा, तो इसलिए थोड़ा सा ससुराल पक्ष से सिंह राशि वालों ने। कन्या के शादी के खाने में आया तो पत्नी के साथ थोड़ा सा जो संबंध है उन पर आपने सावधानी बरतनी है, वो आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है पार्टनर से और पत्नी से, ठीक है। अब आती है तुला राशि। तुला राशि के छठे भाव में आया है, कंपटीशन का हाउस है, शत्रुओं का घर है, ठीक है, लेकिन राहु इसका कारक भी है तो शत्रुओं का नाश कर देता है, कोर्ट कचहरी मुकदमे में विजय कराएगा, सब कुछ कराएगा। लेकिन छठे घर में मैंने थोड़ा सा इसमें मेंटल इमोशनल स्ट्रेस देखी है, तो वो हेल्थ का, अपने मेंटल हेल्थ का थोड़ा सा ध्यान रखना है, राइट। अब आते हैं वृश्चिक पे। तो वृश्चिक के लिए पंचम भाव में ये आए हैं। बच्चों से संबंधित चिंता थोड़ी बहुत देंगे, लेकिन अच्छे डिसीजंस भी दे सकते हैं। हो सकता है आपके बच्चे पढ़ने बाहर जाएं तो बच्चों से टेम्परेरी सेपरेशन दे सकते हैं। बच्चों को हैंडल विद केयर करें और थोड़ा सा उन पर ध्यान रखें, उनकी एक्टिविटीज़ पे ध्यान रखें, बच्चों से टेंशन ना हो, बस इतना सा है। धनु राशि के फोर्थ हाउस में आया है, मदर की हेल्थ का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, लेकिन आपके पब्लिक रिलेशंस, आपका नेम, फेम, क्रिएटिविटी, कुछ नया कार्य बहुत अच्छा होगा, तो कोई डरने की ज़रूरत नहीं, किसी वहम की ज़रूरत नहीं, राइट। अब आते हैं मकर राशि, आपके थर्ड हाउस में आया है। भाई बहनों दोस्तों से थोड़ा सा देख के संबंध रखिए, मतलब लड़ाई झगड़े की थोड़ी बहुत संभावना है, लेकिन आपके पराक्रम में ज़रूर वृद्धि करेंगे, एम्बिशंस देंगे, मेहनत देंगे कि भाई कर कुछ कर कुछ। लेकिन रिलेशंस में राहु, मैं आपको बहुत क्लियर बताऊं, बिकॉज थोड़े से मेटेरियलिस्टिक प्लैनेट है, रिलेशंस के लिए उतने अच्छे ग्रह नहीं है, मतलब तो थोड़ा सा भाई बहनों से अपने रिलेशंस को संभालिएगा मकर वाले, राइट। अब बात करते हैं कुंभ की। सेकंड हाउस में आया है, जिपिट, वाणी का बहुत ध्यान और अपनी संचित जमा पूंजी, जो बैंक बैलेंस है, जो लिक्विडिटी है, वो कहीं आंख बंद करके ना लगाइएगा, ना किसी को उधार दीजिएगा, ना कुछ, उसको बचा के थोड़ा सा चलेंगे, बाकी कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। वाणी, अपना खान पान, आप क्या मतलब किसी भी किस्म का एडिक्शन वगैरह ना हो कि भाई बहुत ज़्यादा तामसिक खा रहे हैं, शराब पी रहे हैं, सिगरेट पी रहे हैं, मुंह से जितने भी ऐब हैं वो ना हो।
और वाणी पे आपकी संयम रहे और संचित धन जो है वो किसी को ना दें। अब आते हैं मेन मीन राशि बारहवीं, आपके लग्न में यानी आपके सर में आए हैं। राहु कई रास्ते देते हैं, डुअलिटी देते हैं, ये भी करो वो भी करो ये भी करो वो भी करो। आपको थोड़ा सा हेड को शांत रखना है, चार डायरेक्शंस में भागना नहीं है, डुअलिटी नहीं चाहिए, राइट। आपको आ, मतलब थोड़ी मेंटल स्टेबिलिटी, थोड़ा सा मेडिटेशन करिए। गुरु की राशि है, गुरु इस पे नकेल डालते हैं, आपको धर्म ध्यान पूजा पाठ से बहुत लाभ मिलेगा। राहु सही डायरेक्शन में जाएगा और आप भी सही डायरेक्शंस में जाएंगे, तो कोई ऐसा वो नहीं है। बस सिर का राहु थोड़ा सा कई रास्ते मैंने देखा है देता है, तो वो आप थोड़ा सा जो है ध्यान रखिएगा। देखिए एक चीज़ मैं और आपको बताता हूँ, गोचर है क्या, राहु कहाँ बदले हैं, आपकी कुंडली में नहीं बदले हैं, आसमान में बदले हैं। तो जिन लोगों पे राहु की दशा अंतरदशा है उन पे इन चीज़ों का जो मैंने बोली है ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा, जिन पर राहु कहीं नहीं है दशा अंतरदशा में उन पर कम प्रभाव पड़ेगा। याद रखिए ज्योतिष में दो चीज़ें मैटर करती हैं बहुत। एक, जो दशाएं आपकी चल रही हैं, किसी पे शनि चल रहा होगा, किसी पे सूर्य चंद्र मंगल गुरु राहु शुक्र शनि, अलग अलग दशाएं चल रही होंगी, ठीक है। और एक होता है गोचर ऊपर, जो ग्रह इस वक्त ऊपर चल रहे हैं, घूम रहे हैं, ये यहाँ से असर करते हैं और ये दशाएं यहाँ से, और इनका मिला जुला फल जो है वो इंसान को मिलता है। तो ये मतलब है गोचर का मतलब चलता हुआ ग्रह गोचर, तो वो ऊपर जो चल रहे हैं। और एक जो आप लेके पैदा हुए हैं, तो मान लीजिए मैं आपको एक सिंपल लेमन लैंग्वेज में समझाता हूँ। मान लीजिए जब मैं पैदा हुआ तो शनि यहाँ थे, पॉजिटिव डायरेक्शन है, ठीक है। अब शनि जब घूमते हुए ऊपर मान लीजिए सत्ताईस साल बाद, पच्चीस साल बाद, तीस साल बाद, दस साल बाद यहाँ आ जाएंगे, तो मेरे विपरीत आ गए और मेरे जन्म में ही ऐसे थे, you know, या मेरे आठवें घर में आ गए, या मेरे छठे में आ गए, या जहाँ भी आ गए, मैं लेमैन ऐसे बोल रहा हूँ। तो उसमें मुझे जब ये मेरे पॉजिटिव आएंगे जैसे जन्म के समय में थे, या मेरे जन्म राशि से पॉजिटिव आएंगे, तो मैं बहुत अच्छे फल देंगे। जब ये विपरीत आ जाएंगे तो थोड़े से खराब फल देंगे। तो दशा और गोचर दोनों का जो कॉम्बिनेशन है उसको मिला के हम लोग फल कहते हैं। जैसे मान लीजिए किसी की शनि की दशा है या राहु की दशा है, मान लीजिए। अब जो धनु राशि वाले हैं, राइट, उनके लिए वृष राशि वालों के लिए बहुत अच्छा हो गया। राहु की दशा पहले ही चल रही थी, राहु इनकम में आ गया या Rahu public relation name and fame में आ गया तो उनका बहुत अच्छा हो गया। अब किसी पे राहु की दशा चल रही थी, उसके आठवें में आ गया तो थोड़ा सा दिक्कत आएगी, राइट। सो इस तरीके से ज्योतिष काम करता है। तो मेरा जब भी रहेगा गोचर का प्रेडिक्शन, मैं हमेशा राशि पे और चंद्रमा पर ही बोलूँगा, ना कि लग्न पे। अपनी अपनी प्रैक्टिस है। मेरे प्रेडिक्शन हमेशा चंद्रमा से ही ठीक निकलते हैं, तो मैं उसी पद्धति को फॉलो करता हूँ, ठीक है। तो आई होप सो आपको एक मैंने आइडिया दे दिया। और देखिए, जिन लोगों का, जिन राशियों का मैंने कहा है कि थोड़ा सा ध्यान रखना हेल्थ का या you know सबका, जैसे पंचम भाव में जब राहु आते हैं तो मैं अब एक एक चीज़ तो कवर नहीं कर सकता जी, राइट। तो पंचम भाव में जैसे वृश्चिक राशि के आएंगे तो वो अफेयर की तरफ भी ले जाते हैं। राहु कोई बाउंड्री नहीं मानता, ना कारोबार में, ना रिलेशनशिप में, ना किसी में। तो थोड़ा सा बाहर अफेयर होगा, वो बदनामी करा सकता है, राइट। वाणी के भाव में आएंगे, आप अपने सीक्रेट्स किसी को बताएंगे, वो आगे बता देगा तो दिक्कत दे सकता है। तो बेसिकली राहु में संयम, और जिन राशियों के लिए मैंने थोड़ा सा बोला है कि ध्यान रखने की ज़रूरत है, उनके लिए उपाय बता रहा हूँ। सबके लिए सेम उपाय होगा, बिकॉज राहु का ये बहुत अच्छा उपाय है। एक, जब कभी भी स्ट्रेस हो तो नारियल अपने सिर के ऊपर से आठ बार घुमा के जल प्रवाह कर दें या किसी शनि मंदिर में रख दें, पहली चीज़। दूसरा, जो आपके सफाई कर्मचारी हैं, जो आपका टॉयलेट साफ़ करते हैं, कूड़ा उठाते हैं, आपका घर साफ़ करते हैं, उनको बहुत अच्छे से रखिए, उनको चाय वाय पिलाइए, कुछ खाने को दीजिए, उनके साथ मतलब थोड़ा सा सद्भावना रखें, राइट। इतना सा बस दो काम कर लीजिएगा, कोई आपको दिक्कत नहीं देंगे राहु। राहु सोच है, याद रखिएगा, इतना ही पोर्शन है, उसके पास धड़ नहीं है, तो यही असर करेगा जब भी करेगा। तो यहाँ कुछ गलत असर हो रहे हों तो आप ये उपाय कर सकते हैं, राइट। बाकी जिनका अच्छा आया है उनको डबल मेहनत करनी है इस टाइम का फ़ायदा उठाने के लिए, ओके। सो ये चीज़ है। आई होप आज के लिए इतना ही। जाते जाते मैं फिर कह रहा हूँ, जब भी समय मिलेगा दोबारा मैं बना दूंगा। और जो लोग धूनी सारा साल जला रहे हैं उनका मैं क्रम नहीं टूटने दूंगा। एक महीना तो अभी चल जाएगी जो आपने बनाई, उससे पहले एक महीने के अंदर मैं बना दूंगा आपको। लेकिन जब तक अब मैं नहीं कहूँगा आपने कोई फ़ोन नहीं करना है, ना ही अपॉइंटमेंट मेरे चल रहे हैं, कम चल रहे हैं तो ठीक है, मेरे से बात करने के लिए अपॉइंटमेंट लेने के लिए कर सकते हैं, लेकिन सामग्री के लिए आप फ़ोन नहीं करेंगे और अभी धुनी के लिए फ़ोन नहीं करेंगे, ख़त्म हो चुकी है, स्टाफ को परेशान मत करिए बिल्कुल। बाकी जिनके कोरियर नहीं पहुँचे, मुझे स्टाफ ने कहा था हाथ जोड़ के बोल दो कि तंग ना करें, सब पहुँच जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, अभी दस तारीख में समय है, ठीक है। और दिवाली से पहले कोशिश करूँगा कि मैं एक बार फिर आऊँगा और कोई अगर आपके कंफ्यूजन्स होंगे तो दूर करूँगा। एक चीज़ और, बहुत से लोग भूदेवी की फ़ोटो, मेरा ख्याल आप सबने ही मुझसे मांगी है। देखिए अभी आप जो फ़ोटो है वो पेंटिंग है, ठीक है। अब प्राण प्रतिष्ठा हो रही है दिवाली पे भूदेवी की, कुबेर की, लक्ष्मी जी की, तो आपको मैं लाइव फोटोग्राफ्स डाल दूंगा। तो वो एक पेंटिंग की फ़ोटो और एक जागृत मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठित जो मूर्ति है वर्ल्ड में, ये कहीं इस तरह की है नहीं बनी हुई और कहीं भी आप गूगल पे ढूंढोगे प्राण प्रतिष्ठा हुई, ये पहली विश्व की होगी प्रतिमा। तो वो आपको मैं यहाँ उसका ऐसा करेंगे कि तीनों का एक फ्रेम बना लेंगे, जागृत मूर्तियों का एक फ़ोटोग्राफर किसी से बोल दूंगा तो उसका एक सेट ही वो लेना चाहें वो ले लीजिएगा, नहीं तो जैसे भी करना चाहे कर लीजिएगा, तो वो मैं आपको कर दूंगा। और रही बात, देखिए जो लोग शहर में रहते हैं, गोबर अवेलेबल नहीं है गाय का या वो जलाने का, मैंने कभी इस पर सोचा नहीं है कि कुछ ऐसा बना सकूं कि आप जला लें तो नज़र अला बला और ये सारा हैवीनेस आपकी ख़त्म हो जाए। अभी तो धुनी ही समझ में आती है इतने सालों से जो बना रहा हूँ। अगर दिमाग चला तो मैं दिवाली के बाद सोचूंगा, अभी तो बहुत व्यस्त हूँ, तो अभी आप थोड़ा सा रुक जाइए। तो आज से कोई फ़ोन मत करिएगा प्लीज़। तो ये चीज़ है। बाकी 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 तो कुछ नहीं। ईश्वर ने चाहा तो प्राण प्रतिष्ठा के बाद दिवाली पर आपको सबको मंदिर के दर्शन आपके ज़रूर करवाऊंगा। तब तक के लिए बहुत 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 धन्यवाद, आशीर्वाद। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें, हेल्दी रहें, वेल्दी रहें, खूब अच्छे से लक्ष्मी जी की साधना करें दिवाली पे। वैसे शायद एक बार मैं और आऊँ, बट उस अगर बाई चांस नहीं आ पाया तो आपको दिवाली की बहुत बहुत बधाई और दिल से मेरा आशीर्वाद है कि ये पूजा मज़े आ जाए आपको और अच्छे से आप संपन्न कर पाएँ। असर तो मुझे पता है होंगे ही। अच्छा, एक और बात, जो हम पिछले साल कर रहे थे दक्षिणावर्ती शंख जिन्होंने लिए या कौड़ियाँ सिद्ध करी या जो भी आप लोगों ने किया, वो सारा सामान इस बार की आप ये पाँच दिन की पूजा में रखिएगा, वो और चार्ज हो जाएगा और सिद्ध हो जाएगा, राइट। बाकी कोई भी क्वेश्चन हो तो लिख के व्हाट्सएप पे कर दीजिएगा, जवाब थोड़े दिन में मिले पर मिल जाएगा। ठीक है जी, प्रणाम।